जय हिंद defence students, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. आज के सेशन में हम एक्सरसाइज MILAN- 2024 के बारे में डिस्कशन करने जा रहे हैं, जो कि अगले साल फेब के मंथ में कंडक्ट की जाएगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि भारतीय नौसेना अपने बायलेटरल मल्टीनेशनल एक्सरसाइज को लेकर हमेशा तत्पर रहा करती है और हर साल कई एक्सरसाइज कंडक्ट किया भी करती हैं। अभी तक तो हमने डोमेस्टिक और बायलेटरल एक्सरसाइज को ही कवर किया है। अगर भारतीय नौसेना की सबसे बड़ी एक्सरसाइज की बात करें तो इसमें आपकी मिलन एक्सरसाइज आती है, जिसको दो साल में एक बार कंडक्ट किया जाता है। और अब नेक्स्ट मिलन का जो एक्सरसाइज है तो उसका ट्वेल्थ एडिशन भारत के Visakhapatnam में कंडक्ट किया जाएगा और इसमें भारतीय नौसेना टोटल 50 कंट्रीज को न्योता दे रही है। जी हाँ, इस बार विश्व के कुल 50 देश भारत में आएंगे, उनकी नौसेनाएं आएंगी और भारतीय नौसेना के साथ ये हमारे Visakhapatnam की तरफ अपने एक्सरसाइज को कंडक्ट करेंगी बंगाल की खाड़ी की तरफ। तो देखिए काफी इंपॉर्टेंट है और ये भी आपको पता रहना चाहिए कि इसका ये ट्वेल्थ एडिशन इस बार कंडक्ट किया जा रहा है, जिसकी डेट नाइनटीन्थ फेब से लेकर 27 फेब 2024 में रहेगी। मिलन एक्सरसाइज की फाइनल प्लानिंग कॉन्फ्रेंस के जरिए आपकी कंडक्ट करवा दी जा चुकी है और यहाँ पर मैरीटाइम वॉरफेयर सेंटर था, जहाँ पर Indian Navy और जितने भी कंट्रीज इसमें पार्टिसिपेट होंगी उनके सभी उच्च अधिकारी इस आपके कॉन्फ्रेंस में आए थे। अगर हम मिलन एक्सरसाइज की बात करें so it is a type of a biennial multinational exercise, जिसको दो साल में एक बार इस फ्लैगशिप इवेंट को भारतीय नौसेना कंडक्ट करती है और इसकी शुरुआत सबसे पहले 1995 में की गई थी। तो उन्नीस सौ पंचानवे से लेकर अभी तक इसके कुल 12 संस्करण कंडक्ट किए जा चुके हैं और 12वां एडिशन जो है आपका अगले साल होगा, 11 एडिशन हो चुके हैं। वहीं पर प्रधानमंत्री Narendra Modi का जो इनिशिएटिव है सागर का, साथ ही साथ एक्ट ईस्ट पॉलिसी का, उसके तहत हमारी भारतीय नौसेना आगे बढ़ रही है। 2014 से पहले ये जो एक्ट ईस्ट पॉलिसी थी उसको हम लुक ईस्ट पॉलिसी के नाम से जानते थे, लेकिन मोदी जी ने इसके नाम में चेंज किया और कहा कि अब देखना नहीं बल्कि हमको करके दिखाना है, जिसके तहत जितने भी हमारे इंडियन ओशन में बॉर्डरिंग कंट्रीज हैं उनको एक साथ ले आना और विश्व की जितनी बड़ी ताकत है जैसे कि आपका America, Russia, Japan, France, Britain, इन सभी की नौसेनाओं की ताकत को यूटिलाइज करना।
हमारे मैरीटाइम सिक्योरिटी को और भी सशक्त बनाना और टेक्नोलॉजिकल लेवल पर अपने आप को हम कैसे एडवांस कर सकें, उस पर जो है अपने आप को खरा उतारना इसका मेन उद्देश्य है। इस बार भी स्वावलंबन एग्जीबिशन जो है हमारे मिलन एक्सरसाइज में कंडक्ट करवाया जाएगा और Indian Navy का जो स्वावलंबन एग्जीबिशन था इस साल 2023 में लॉन्च हुआ था, जिसकी वीडियो मैंने इसी चैनल पर बनाई है, जिसको आप देख सकते हो। इसी के साथ स्वावलंबन एग्जीबिशन नेक्स्ट ईयर भी इस मिलन एक्सरसाइज के साथ होगा, जिसमें ये दिखाया जाएगा कि भारतीय नौसेना ने जो टारगेट रखा है 2047 तक कि वो अपने आप को 100% इंडिजीनियस बना लेंगे, उस पर जो है इस पर सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट एक्सचेंज और मिलन ऑफ यंग ऑफिसर्स के तहत जो है इंटरनेशनल मैरीटाइम सेमिनार में सभी लोगों का एकत्रीकरण होगा और वो बेहतर तरीके से अपने इस एक्सरसाइज को कंडक्ट करवा पाएंगे। और हम सभी जान रहे हैं कि काफ़ी लंबी एक्सरसाइज रहेगी, एक सप्ताह के ऊपर इस एक्सरसाइज का समय आपका रखा गया है। इस एक्सरसाइज में सभी देशों की तरफ से अपने ships, maritime patrol aircraft, submarines और भारतीय नौसेना अपने दो सबसे बड़े एयरक्राफ्ट कैरियर जिनका नाम आईएनएस विक्रमादित्य और आईएनएस विक्रांत है, उन सभी को लेकर आई रहेगी। और मेनली आप सभी जानते हो कि भारतीय नौसेना के टोटल तीन कमांड्स हैं, वेस्टर्न नेवल कमांड मुंबई में, ईस्टर्न नेवल कमांड आपके Visakhapatnam में और सदर्न नेवल कमांड कोची में। तो इस बार की इस एक्सरसाइज को कौन आपका होस्ट कर रहा है? हमारी ईस्टर्न नेवल कमांड जो कि Visakhapatnam बेस्ड है। पिछली बार 2022 में मिलन एक्सरसाइज कंडक्ट करवाई गई थी, उसका इलेवेंथ एडिशन था और ये एक्सरसाइज भी Visakhapatnam में हुई थी। उसकी डेट 25 फेब से लेकर 4 मार्च तक थी, जिसमें 39 कंट्रीज थी। तो 39 से लेकर अब 50 कंट्रीज तक भारत आपका जा भी रहा है और सभी देशों के सहयोग के साथ हम इस एक्सरसाइज को पूरी ईमानदारी के साथ, पूरे कर्तव्य निष्ठा के साथ कंडक्ट करेंगे। आप सभी defence aspirant SSBCrackExams के SSB Interview ऑनलाइन कोर्स और रिटन कोर्सेज जैसे कि NDA, MNS, Territorial Army, CDS, AFCAT में एनरोल होकर अपने आने वाले एग्जाम की तैयारी करें। सभी कोर्सेज की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है और वॉर रिटर्न कोड का यूज करें। जय हिंद।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB Interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।